असलाम अरेकम विवर्स मैं वेलकम करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल ड्रेसिंग मेनिया पर आज मैं आपको अपनी ये शर्ट शो करूँगी जो के मैंने लाइम डाइट से बाई की थी इसको स्टीचिंग के थूँ मैंने कैसे मोडिफाई किया है वो मैं आपको आप शो करोने है कि इस शेर्ट के अगर फैबरी की बात करूँ तो ये Kendrick फैबरिक है और जो फिलहाल के मौसम में तो पैना जा सकता है लेकिन शदीद घर्मी के मौसम में हम इसे एजिली वियर नहीं कर सकते है इसके अगर नेकलाइन की बात करूँ तो मैंने बोट शिप नेक बनाया है जो के विट वाइस काफी ज्यादा है लेकिन गहराई में कम है अगले गले के गहराई पिछले से हाफ या एक इंच ज्यादा है इसके सामने ये इंबराइटरी नहीं है बलके असीनों और शिप के अगलोर पिछले हिस्से पर ये प्रिंटिंग हुई है जिस व्यादा से मैंने इसके गले को सादा ही रखा है मजीद इसके अपर कोई काम किया अगर स्लीव की बात करूं तो वह वैल बॉटम है और स्लीव के बॉटम पर मैंने ये संथेटिक फर जो के लेस की सूरत में बजार से इजी अवेलेबल है वह लगाया है और इसके बैक के हिस्से को चुपाने के लिए मैंने शर्ट के बचे हुए कपड़े से अलाइद अगर पल्ला पिछले पल्ले की निजब दो या तीन इंच उंजा है और अगले हिस्से को मैंने राउंड शेप दिया है इसके अगर बैक की बात करूं तो बैक के ओपर वही वैसा ही प्रिंट है जैसा के फरंट पर है लेकिन इसकी गहराई उसकी निजब थोड़ी कम है तो पिछे से स्ट्रेट है लेकिन पिछले हिस्से पर चौक के उपर जहाँ पर यह चौक स्टर्ट होते हैWhy पर मैंने यह स्यरी लाएस और यह कपड़ा जो इसके साथ और और स्रीयो cte liff's के बाउडर में दिया था उसको नॉर्मल धागे के साथ ऽीलई करके इसके साथ इन अंदर इंसर्ट किया है ताकि थोड़ा सा इसका फैंसी लुक आए थोड़ा कि मोडेफाई लगे यह थी मेरी श्यूर्ट की डिस्क्रिप्शन चुक्के मैंने वह जस्ट एक श्यूर्ट बाई की थी और इसके साथ जो मॉडल की गिवन पिक्चर थी उसमें जो मॉडल ने ट्राउजर बेगे तो स्किन कलर का था तो इसके लिए मैंने शलवार का कपड़ा इस ब्लॉक प्रिंटिंग टाइप फैबरिक में बाई किया है यह इसली फ्रंट से इसली हो जाता है यह इंबोस पैटरन नहीं है और इसको मैंने शलवार की फार्म में स्टिच किया है इसको मैंने ट्राउजर का लुक नहीं दिया है क्योंकि ट्राउजर की निजबे शलवारें आजकल ज्यादा फैशन में हैं इसके अगर दुबट्टे की बात करूं तो दुबट्टा साधा करिंकल का जो के इजीली बजार से अवेलिबल होता है वो ही मैंने बाई किया है इसके साइड पर मैंने कोई पीको या कोई लैस नहीं लगाई इसको मैंने साधा ही रहने दिया है और इसके जस्ट एजिस को छुपाने के लिए मैंने वजार से इसको साइड पर छोटे वाले हिस्सों पर जपानी पीको करवा ली थी ये था मेरा ड्रेस उमीद है आपको पसंद आया होगा ये है मेरे ड्रेस की कमपलीट लुक अगर आपको मेरे आइडियास पसंद आते हैं तो लाइक एंड सबस्क्राइब चू माई चैनल